हेलो बच्चो कैसे हो आप आज हम कक्षा एक समाज इज्ञान की वर्क सीट हल करेंगे सब्ता 24 उपविशय घरों के प्रकार तो चलिए वर्क सीट हल करते हैं प्रश्न एक बर्फ से बने घर को क्या कहते हैं तो बताईए बच्चो बर्फ से बने घर को क्या कहते हैं वेरी गुड आपने सही बताया बर्फ से बने घर को इगलू कहते हैं चलिए दूसरा प्रस्न करते हैं प्रस्न दो नीचे दिये गए चितर को कौपी में बनाकर रंग भरिये तो बच्चो आपको अपनी कौपी में यहे चितर बनाकर रंग भरना है तो यह कार्णे आप अपने आप करेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं प्रस्न तीन मिलान कीजिए पहला इगलू तो इगलू को मिलाएंगे घर चित्र से दूसरा हाउस बोट हाउस बोट को मिलाएंगे घर चित्र से तीसरा टैंट टैंट को मिलाएंगे कर चित्र से और चोथा कारवा कारवा को मिलाएंगे ख़ चित्र से चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न दी गई वीडियो देखकर सैंडविच बनाने के लिए प्रियोग की गई सामगरी के नाम लिखिए तो बच्चो यहाँ पर हमें सैंडविच बनाने के लिए कौन कौन सी चीजें चाहिए होती हैं हमें उनका नाम लिखना है तो यहाँ पर हम लिखेंगे ब्रैड, टमाटर प्याज, खीरा सौस, पनीर के टुकडे मक्खन तो यह सभी चीजे हमें सैंडविच बनाने के लिए जरूरी होती हैं चलिए, आगे बढ़ते हैं कोरोना जागरुकता अभियान कोरोना से बचाव के लिए पहला हमेशा फेस मास्क पहने दूसरा, हाथों को साबुन वपानी से बार-बार धोते रहें तीसरा, भीड भार वाली जगाओं से बचें वह समाजिक दूरी बनाए रखें तो बच्चो, यह वर्क सीट यहां कम्प्लीट होती है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें अन्य विश्यो पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल Knowledge Kingdom Thank You